चौधरी, आप देख रहे हैं IC9 news. दोस्तों, मैं आजकल राहुल गांधी का भारत जोड़ो यात्रा है ना, उसके लिए हर दुकानों का सर्वे कर रहा हूँ। तो मैं आज एक गैरेज में आया हूँ और उनसे ज़रा कुछ सवाल करता हूँ, पूछता हूँ कि उनको कुछ समस्या है क्या और क्या वो राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा को समर्थन करते हैं। आ जाए, देखिए। सर, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम शकील अहमद है।
शकील जी, जो राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा में कन्याकुमारी से कश्मीर तक चल रहे, आपको क्या लगता है कि उन्हें कुछ इस चलने से कुछ फ़ायदा होगा,
हमको तो बहुत फ़ायदा होगा, बहुत लाभ होएगा।
लाभ होगा? बता सकते हो?
आप बता सकते हैं ना, इसलिए चल रहे हैं वो गरीबों से मिलने के लिए पैदल चल रहे हैं।
बोलिए।
और अमीर लोग तो क्या है, प्लेन से हेलीकॉप्टर से घूमते हैं। वो हम लोगों से, गरीब जैसे आदमी से जाकर घर घर मिल रहे हैं, लोगों की दुकानों पे जा रहे हैं, इतना पैदल चल रहे हैं, कोई नहीं चल सकता इतना पैदल। और आने वाले टाइम पे तो प्रधानमंत्री राहुल गांधी जी ही बनेंगे, क्योंकि इतना मेहनत कर रहे हैं, हर गरीब के पास पहुंच रहे हैं। आज हमारी दुकान पे 2 गाड़ी सर्विसिंग का नहीं आता है, और जब कांग्रेस का टाइम था तो हम लोग 8 से लेके 10 गाड़ी सर्विसिंग करते थे, क्योंकि इसलिए नहीं आता है कि अभी पेट्रोल की कीमत तो बहुत ज़्यादा है, और कांग्रेस के टाइम पे 70 रुपये से ऊपर पेट्रोल नहीं गया था, काफ़ी टाइम तक 70 से ऊपर नहीं गया था। अब ये सरकार तो 120 तक, 125 तक पेट्रोल पहुंचा दी है। तो बताइए गाड़ी कहाँ से आएंगी? हम लोग इतना परेशान हैं इस सरकार के होते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं। और हम ये चाहते हैं कि कांग्रेस आए और हम कांग्रेस का स्वागत करेंगे, और अच्छी बात है कांग्रेस आएगी तो, क्योंकि राहुल गांधी जी इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं? इसीलिए कर रहे हैं ना कि हम लोगों का, गरीबों का थोड़ा फ़ायदा होएगा, थोड़ा महंगाई कम होगा। राई का तेल देखिए आप, 190 रुपये लीटर कर दिया गया है। कांग्रेस के टाइम पे 90 रुपये लीटर था, 100 रुपया बढ़ा दिया गया है। सींग का तेल था, वो भी वही कीमत में चल रहा था, आज भी उसकी कीमत देखिए आप, 200 से ऊपर की कीमत कर दी गई है। बहुत ज़्यादा महंगाई कर दी गई है। किसी भी चीज़ में देख लीजिए आप, रेलवे का कंसेशन मिलता था, सारे ख़त्म कर दिए गए। सीनियर सिटीजन का कंसेशन मिलता था, वो भी बंद कर दिया गया है। छोटे बच्चे का रहता था, हाफ टिकट लगता था, सीट मिलती थी, लेकिन नहीं, आज तो पैसा दे दिया जाता है, सीट नहीं मिलती है। क्यों नहीं मिलती है बताइए आप? सब सरकार कुछ सोच ही नहीं रही है। मतलब सरकार सब बढ़िया है, लेकिन मतलब क्या है कि आप कुछ काम ही नहीं कर रहे हैं तो हमारे लिए क्या कर सकते हैं?
तो कुछ लोग बोलते हैं कि राहुल गांधी कितना भी चले और कन्याकुमारी से कश्मीर तक चले तो भी उनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, जो वोट मिलने वाले तो मिलेंगे ही।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आप मेहनत कर रहे हैं तो क्यों नहीं मिलेगा?
आप मेहनत कर रहे हैं, गरीबों के पास जा रहे हैं, गरीबों को गले से लगा रहे हैं। अब ये देख लीजिए कि आज से उनकी दादी जी के ज़माने से एक खेत दिया था किसी को इंदिरा गांधी जी ने, उस खेत की जिसको खीरा बोलते हैं यूपी में, Maharashtra में ककड़ी बोलते हैं, वो लाके राहुल गांधी जी खा सकते हैं। इतने बड़े नेता होने के बाद उस गरीब के हाथ से, उस हमारी माँ जैसी माँ थी वो, उनको गले लगाया और उनके थोड़ा सा उनको समझाया कि नहीं अब मैं आ सकता हूँ और आऊँगा, मैं प्रधानमंत्री बनूँगा तो आपको देखूँगा। अब ये तो सरकार सिर्फ अपना ही काम कर रही है, गरीबों के लिए कोई मतलब ही नहीं है, कुछ नहीं है गरीबों के लिए।
क्या 2024 में आप राहुल गांधी को सपोर्ट करोगे?
हमारा तो फुल सपोर्ट है, हमारा तो दादा परदादा कांग्रेस के ही हैं, हम भी कांग्रेस के हैं और हमारे आने वाले बच्चे उनको भी हम कांग्रेस ही बना रहे हैं। क्योंकि हम जब अपने टाइम पे 4.5 रुपये किलो आटा खा रहे थे और आज आटे की कीमत देख लो आप, 30 रुपया 35 रुपया किलो है आटा, कहाँ से खाएंगे बताइए आप। आदमी पैदल चल के ही अपना काम चला रहा है। जैसे राहुल गांधी जी उनको शिक्षा दे रहे हैं कि पैदल चलिए आप, चल के पैदल चल के बस का भाड़ा देखो, ट्रेन का भाड़ा देखो। उसीलिए हम लोग भी राहुल गांधी के साथ हैं।
अब पहले आपका बिजनेस कैसा था कांग्रेस के टाइम में?
पहले बिजनेस मेरा इतना अच्छा था कि जैसे आज मैं आपके साथ बैठ के जो भी बात कर रहा हूँ, मीटिंग कर रहा हूँ, नहीं कर सकता था मैं, इसलिए कि मेरे पास काम बहुत रहता था।
क्यों ऐसा क्यों?
मेरे पास 8-10 गाड़ियाँ सर्विसिंग की कंटिन्यू आती थी।
मतलब अच्छा,
आज मेरे पास एक गाड़ी भी आती है तो उसमें थोड़ा टाइम बिताता हूँ, दुकान का भाड़ा तक नहीं निकल पाता है। थोड़ा मेरा घर थोड़ा दूर है यहाँ से, 8-10 किलोमीटर दूर है। कभी कभी मेरे पास पेट्रोल का पैसा नहीं रहता है, तो फिर कभी कभी मैं इधर ही किधर किधर किसी ना किसी दोस्त के यहाँ रह जाता हूँ कि अभी पेट्रोल का पैसा तो है नहीं मेरे पास, क्या करूँगा, बच्चों की पगार नहीं दे पाता हूँ।
तो गाड़ी मतलब गाड़ी में आपको मतलब बिजनेस आपका पूरा ठप चल रहा है,
बिल्कुल एकदम ब्रेक चल रहा है, कुछ नहीं है अभी। पहले हम बहुत खुश थे, कांग्रेस के टाइम पे इतना खुश थे ना कि आराम से काम करते थे, पैसा भी पॉकेट में रहता था। मेन बात क्या थी ना, देखिए महंगाई का मुद्दा है, मेन महंगाई जो है ना उससे मार हो रही है। अभी कोई भी आदमी 110 रुपये 120 रुपये लीटर पेट्रोल डाल के क्यों बाइक चलाएगा? आज वो बस से सफ़र कर लेता है, BST में 5 रुपये में वो मलाड चले जाता है, 10 रुपये में कहीं भी चले जाता है। तो फिर गाड़ी ख़राब नहीं होगी तो हम लोग को क्या मिलेगा? गाड़ी ख़राब ही नहीं होगी तो हमको क्या मिलेगा बताइए?
मतलब इस सरकार में अपने आपको कुछ फ़ायदा ही नहीं हो रहा है।
कुछ नहीं है। हर घर में प्रॉब्लम, हर घर में परेशानी चल रही है। हर आदमी अगर 100-200 रुपये कमा के भी लेके आ रहा है तो सुबह का नहीं मालूम उसके घर में चाय बनेगी, नाश्ता बनेगा, कोई मतलब नहीं है। अगर राहुल गांधी जी आएंगे तो कम से कम हमें ये उम्मीद है उस घराने से, उस परिवार से कि हो सकता है कि हमें थोड़ी राहत की सांस मिलेगी।
आपका बोलने का मतलब है कांग्रेस ने हमेशा गरीबों की सेवा की है।
बिल्कुल एकदम पूरा कांग्रेस ने हर गरीब को गोदी में उठाया, गले से लगाया।
हर समय उनका यही काम है।
राहुल गांधी चल रहे हैं कन्याकुमारी से कश्मीर तक, लेकिन मीडिया में तो कुछ दिखाया नहीं जाता है।
और मीडिया वाले तो क्या दिखाएंगे, सरकार के कहने पे चल रहे हैं मीडिया वाले, उनके बारे में क्या दिखाएंगे बताइए आप।
लेकिन वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान जो रैली कर रहे थे उनके बारे में बता रहे थे और वो उनकी तुलना कर रहे थे कि जो भारत जोड़ो राहुल गांधी चल रहे हैं उनकी तुलना वो इनकी रैली से कर रहे थे, राहुल गांधी की रैली से कर रहे थे।
अब वो तो करेंगे ना, उनको बिरयानी खानी है पाकिस्तान में जाके, तो बिरयानी तो पाकिस्तान में मिलेगी ना, यहाँ तो मिलेगी नहीं हम गरीब लोगों से। हम लोग को खुद अपने खाने के लिए नहीं है तो हम प्रधानमंत्री को क्या बिरयानी खिलाएंगे।
आजकल कोई भी नेता कोई भी छोटा मोटा जनसभा भी करता है तो उसके लिए मीडिया लाइव उसको दिखाती है, लेकिन राहुल गांधी इतने बड़े होने के बावजूद भी सांसद भी है, उनके डैडी पीएम थे, उनके नाना देश के पहले प्रधानमंत्री थे, उनकी नानी इंदिरा गांधी जी, जिन्हें हम बोलते हैं कि आयरन लेडी, जिन्होंने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए थे, तो इतने बड़े परिवार से होने के बावजूद भी उनको मीडिया ने एक दिन भी नहीं दिखाया।
जी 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 जी। तो मीडिया क्यों दिखाएगी? मीडिया जो है सिर्फ वो चल रही है अपनी सरकार के हिसाब से चल रही है। और राहुल गांधी को क्यों दिखाएंगे वो? आज राहुल गांधी जो है पूरा पूर्व बहुमत में आने की तैयारी में है। हर परिवार से, हर गरीब लोग से यही उम्मीद है कि राहुल गांधी जी प्रधानमंत्री बनेंगे, हम वोट उनको ही देंगे। हम किसी दूसरी सरकार को देखना ही नहीं चाह रहे हैं। तो
मैं आजकल हर दुकान में जाके पूछता रहता हूँ तो मुझे वही पे रिस्पॉन्स यही मिलता है कि महंगाई मुद्दा, तेल का मुद्दा, सिलेंडर का मुद्दा, यही है।
आप तो देख लीजिए ना, आज सिलेंडर देख लीजिए आप, 1100 रुपये का सिलेंडर चल रहा है। सारी सब्सिडी खा गए हैं। जो हमारे अकाउंट में आता था 180 120 रुपया, वो भी नहीं आ रहा है। कहाँ जा रहा है वो? 100 कुछ योजनाएं थी जो हमारे प्रधानमंत्री ने करी थी, वो उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा 20-30 चालू हुई है।
अच्छा,
उसमें भी ठप्पा ये लग जाता है कि नहीं जी बीजेपी कर रही है। आप बताइए बीजेपी ने कौन सी योजना चालू करी है? लोगों को, गरीबों को घर दिया है, कांग्रेस का है। लोगों को घर घर सिलेंडर पहुंचाना, चूल्हा बनाया, कांग्रेस का है। मुझे बताइए बीजेपी का किधर है? कोई सबूत दिखाइए। अगर आपको हमने कोई काम दे दिया है और आप वो कर रहे हैं, अपना नाम क्यों कर रहे हैं कि राज चौधरी का काम है ये?
तो आपका बोलने का मतलब है कि जितने भी योजनाएं चल रही है एक कांग्रेस की योजनाएं थी जिन्होंने बीजेपी को।
सब कांग्रेस 116 योजनाएं हैं, 116 योजनाएं कांग्रेस की बनाई हुई है, उसको सही से फॉलो भी नहीं कर रही है। ये तो सिर्फ एक ही चीज़ के पीछे पड़े हैं कि बड़े बड़े लोगों को दे दिया जाए सब कुछ, अंबानी जैसे लोगों को। गरीबों को तो वो सोच रहे हैं, गरीबों को तो हटाना ही चाहते हैं हिंदुस्तान से कि गरीब तो हट ही जाए तो अच्छा है।
Thank you. मैं आजकल हर जगह जा रहा हूँ और सर्वे कर रहा हूँ। जैसे मैं कल गया था एक पान पट्टी पे, वहाँ पे मैंने सर्वे किया था और उसकी भी मैंने मेरा वीडियो मैंने शेयर किया है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आजकल सब लोग परेशान हैं, सब लोग चाहते हैं कि राहुल गांधी 2024 में पीएम बने तो देश का विकास हो सकता है। आपको वीडियो कैसा लगा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।